नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका मेष राशिफल साल 2024। ये नया साल क्या कुछ बड़ा बदलाव लेकर आएगा आपके लिए, चलिए जानते हैं विस्तार से। तो वीडियो के अंत तक बने रहिए और ये प्रेडिक्शन चंद्र राशि पर आधारित है। तो मेष राशि वालों 2024 आपके लिए कितना नफ़ा और कितना नुकसान लेकर आया है, आर्थिक स्थिति कैसी रहेगी, पैसा कितना आएगा, तो चलिए शुरुआत करते हैं। 2024 में आपकी राशि से गुरु चांडाल की युति जो चल रही थी वो तो समाप्त हो चुकी है और अब देवगुरु बृहस्पति की विशेष कृपा पूरे साल आप पर बरसने वाली है। तो शुरुआत करते हैं आपके करियर से, नौकरी से। मेष राशि अगर आपकी है नाम से या फिर आपकी कुंडली से, देखिए दसम भाव के स्वामी शनि का एकादश भाव में होना करियर के मामलों में बहुत अच्छा रहेगा, उन्नतिदायक ये वक्त है। और नौकरी करते हैं अगर आप, आपको अभी तक डर था नौकरी जाएगी क्या होगा, तो उसमें अब नहीं डरना है क्योंकि अस्थायित्व तो आएगा, साथ ही पदोन्नति की योग भी बनेंगे, यानी शनिदेव की कृपा बरसेगी। और नौकरी करते हैं लेकिन आप चाहते हैं साइड से कोई व्यापार भी करें तो 2024 आपके लिए उत्तम है। इस साल अगर आप चाहते हैं घूमना फिरना, देश दुनिया देखना, विदेश जाना, तो ये 2024 आपके लिए अनुकूल है क्योंकि विदेश जाने के बहुत सारे मौके मिलेंगे आपको। व्यस्तता है और अगर नौकरी बदलने की सोच रहे हैं तो मार्च के पहले मत बदलिएगा, मार्च में बदलने के लिए ठीक है। लेकिन जो विद्यार्थी हैं, प्रतियोगिता परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं, जो पढ़ाई कर रहे हैं, उनके लिए 2024 में मेहनत का फल आपको जरूर मिलेगा, लेकिन मेहनत करना होगा। खासकर प्रतियोगिता परीक्षा में सफलता प्राप्ति की पूरी संभावना बनी हुई है। एक तरफ तो देवगुरु बृहस्पति आपके पंचम भाव पर दृष्टि डाले हुए हैं, जो शिक्षा का भाव है, और नवम भाव पर भी दृष्टि डाले हुए हैं, जिसकी वजह से भाग्य का साथ मिलेगा। और दूसरा, मेहनत कीजिएगा क्योंकि शनिदेव जब कृपा बरसाते हैं ना तो मेहनत का फल देते हैं। मेहनत कीजिए, इसके बाद शनिदेव का सपोर्ट तो मिलेगा ही। और एकदम से जैसे खासकर शनिवार के दिन नॉनवेज वगैरह मत खाइएगा। अगर कोई भ्रम है किसी भी तरह का परीक्षा को लेकर, उसको त्यागें, मेहनत करें, मेहनत से सफलता है। क्योंकि राहु यहाँ पर थोड़ा सा भ्रम देगा। राहु को बेहतर करने के लिए आप वैसे तो रोज अगर 5 बार भी आप ओम रांग राहवे नमः बोल देते हैं कभी भी सुबह से लेकर रात तक में, तो राहु वैसे भी शांत हो जाएगा। आपको बड़ा टेंशन नहीं लेना, लेकिन भ्रम की समस्या राहु देगा।
मेहनत पर भरोसा कीजिए, मेहनत से सफलता है। जितना मेहनत करेंगे उतना तरक्की होगी। जो व्यापारी भाई हैं, 2024 में सातवें भाव पर दृष्टि है देवगुरु की और शनिदेव का एकादश भाव में विराजमान होना व्यापारी भाइयों के लिए छप्परफाड़ पैसे देने को तैयार है ये वक्त। खासकर अगर आप शनिदेव से संबंधित कार्य करते हैं या फिर ठेकेदारी का कार्य है आपका, शिक्षा से जुड़ा हुआ कोई कार्य है आपका, स्टेशनरी, पुस्तकें, यूनिफॉर्म, कोई इवेंट करवाते हैं, विवाह वगैरह करवाते हैं, तो इन कार्यों में अगर आप लगे हैं तो विशेष लाभ आपको मिलेगा। अगर आप पार्टनरशिप में काम करते हैं तो हर जगह नज़रें बनाए रखें, आंखें बंद कर किसी पर भरोसा करना बिल्कुल सही नहीं रहेगा। हालांकि आकस्मिक धन लाभ के योग पूरे साल आपके लिए बने हुए हैं और कहीं पैसा आपने इन्वेस्ट करके रखा है तो वहाँ से तो लाभ मिलेगा ही, साथ ही पैतृक संपत्ति प्रॉपर्टी का लाभ है या पहले के कहीं इन्वेस्ट करके रखा है तो उसका लाभ मिलेगा। लेकिन कानूनी मामलों में बिल्कुल भी मत जाइएगा, आपके लिए सही नहीं रहेगा। लव लाइफ की बात करें, आपके पारिवारिक जीवन, आपके वैवाहिक जीवन, तो देखिए पंचम भाव दृष्टि है देवगुरु की। अगर आप सिंगल हैं तो विवाह तय होने के योग हैं और अगर आप लव रिलेशनशिप में जाना चाहते हैं तो उसके लिए भी तैयार रहें, क्योंकि लाइफ में कोई दस्तक जरूर देगा, प्यार मिलेगा। शनि महाराज पूरे वर्ष कुंभ राशि में रहेंगे, पंचम भाव को पूर्ण दृष्टि से देखेंगे तो हल्की फुल्की खटपट रहेगी प्रेम जीवन में भी और वैवाहिक जीवन में भी। तो रिश्तों को प्यार से सींचना होगा, प्यार से संभालना होगा। हालांकि जीवन साथी के स्वास्थ्य का थोड़ा ख्याल रखना है, खासकर अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, ये जो तीन महीने हैं ना, अपनों के साथ घूमने फिरने के योग हैं। और स्वास्थ्य की बात करें तो देखिए ये वर्ष स्वास्थ्य के मामलों में मिला जुला हुआ है, लेकिन देवगुरु बृहस्पति हर तरह से, हर तरफ से आपकी रक्षा करेंगे। हालांकि राहु थोड़ा बिगाड़ेगा तो खान पान पर ध्यान रखिए, ज़्यादा ऑयली वगैरह भोजन मत कीजिए, समय पे खाइए, पौष्टिक खाइए, शुद्ध सात्विक भोजन खाइए। थोड़ा सा पूरे साल जैसे पेट की समस्या, दांत की समस्या, सर दर्द या कोई एलर्जी की समस्या जैसी चीज़ें हो सकती है, खासकर इन चीज़ों से बच जाइएगा तो बड़ा टेंशन नहीं है। लेकिन धन की स्थिति कैसे रहेगी पूरे साल? देखिए 2024 में थोड़ा बहुत उतार चढ़ाव तो रहेगा, क्योंकि शनिदेव ग्यारहवें भाव में बैठे हैं और शनिदेव जहाँ बैठते हैं ना उस घर को रोशन कर देते हैं, तो धन तो देते रहेंगे।
लेकिन बारहवें भाव में बैठा राहु खर्चे भी करवाएगा। विदेश भाव में खर्चों के भाव में बैठा है। अगर आप लॉटरी जुआ सट्टा से जुड़े हैं तो संभल कर कार्य कीजिएगा। वैसे तो बृहस्पति और भाग्य की कृपा से बैंक बैलेंस आपका बढ़ रहा है, भाग्य का साथ मिलेगा और राहु के कारण थोड़ा सा अपनों के स्वास्थ्य का ध्यान रखिएगा, क्योंकि अपनों के स्वास्थ्य का ध्यान रखना इस समय अति आवश्यक है आपके लिए। वैसे तो 2024 में चार ग्रहों की विशेष दृष्टि रहने वाली है आपके ऊपर, और अगर हम ज्योतिष शास्त्र की माने तो सौर मंडल के सबसे जो बड़े ग्रह हैं वो देवगुरु बृहस्पति हैं। कर्मों के आधार पर फल देने वाले शनिदेव हैं और माया मायावी जो ग्रह हैं वो राहु केतु हैं। तो 1 जनवरी 2024 से 30 अप्रैल 2024 तक देवगुरु बृहस्पति आपके लग्न भाव में रहेंगे, लग्न में प्रथम भाव में रहेंगे। और कुंडली के पहले भाव में गुरु के होने से, पहला भाव यानी आपका आत्मा, आपका शरीर, आपके जीवन को नई दिशा मिलेगी। अगर आप अविवाहित हैं, विवाह होने में देरी हो रही है तो विवाह पक्का होगा। संतान की चाहत रखते हैं तो संतान प्राप्ति के योग भी बने हुए हैं। लेकिन वहीं करियर के मामलों में खासकर जो लोग सरकारी नौकरी करते हैं ना, वेतन वृद्धि जरूर होगा। अगर आप प्राइवेट जॉब करते हैं तो भी आपके लिए ये समय अच्छा है। आपको अपना मकान, भूमि, भवन, प्रॉपर्टी खरीदने का जो सपना है वो भी पूरा होगा। हालांकि शनिदेव की दृष्टि के कारण जो बच्चे हैं थोड़ा मेहनत करना होगा पढ़ाई लिखाई के में आपको। लेकिन अगर हम लव की बात करें तो थोड़ा सा उतार चढ़ाव है, आपके पार्टनर के साथ कहीं अनबन ना हो, फैमिली मेम्बर्स की नाराज़गी या इनकार वगैरह ना हो लव को लेकर, इसका थोड़ा ध्यान रखना चाहिए। और बारह भाव में होने से राहु का स्वास्थ्य संबंधी थोड़ी सी दिक्कतें हैं, लेकिन जो लोग विदेश में रहते हैं, विदेश में रहकर कार्य करते हैं, पढ़ाई करते हैं, कोई तरह की कोई समस्या थी वो समाप्त हो जाएगा। हाँ, आप चूंकि बृहस्पति की पूरे साल कृपा बरसेगी तो ओम ह्रीं बृहस्पति नमः का जप कर सकते हैं, ताकि गुरु को और बल मिले और पूरा साल और अच्छा से आपको कट जाए। तो इस वर्ष आपको करीब 80% भाग्य साथ देगा। तो तैयार रहें और विद्यार्थियों को खासकर थोड़ा मेहनत कीजिए। हम आपसे विदा लेते हैं। जानकारी अच्छी लगे तब लाइक कर सब्सक्राइब करें, शेयर करें, कमेंट करें।